प्रेंड आझे वीडियो मिन हम जानने वाले हैं आपके फॉन में बैटरी चार्ड हो जाता है, तो उपर आपको सु करता है और आपको जिस तरीक से वस सो कर रहा है वो आपको पसंद रही है वह तरीका ऐसे बैटरी को तो प्यूब कर सकते हैं । इसके लिए वीडियो को पता नहीं है की लिए अपने लिए लेकर चलते हैं आपको अपने Fine Skipe पर बता थे हैं कैसे हैं फ्रेंड्स हम अपने फ़ dirj इंडक्टर चेंज कर सकते हैं यानि बेटरी जो आपका दिखा रहा है जैसे यहाँ पे उसचेट को कैशे चेंज कर सकते हो इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है अपने फॉन के शेटिंस में शेटिंस में आने के वाद आपको यहां धूंड़ना है Notification and Control Center अगर आपको यहां नहीं मिला है तो आप सेटो बॉक्स में सर्च भी कर सकते हो फिलाल मेरे को यहां नीचे मिल चुका है तो मैं इस पे क्लिक करता हूँ आपको भी notification and control center पे क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको scroll down करके नीचे आना है नीचे आने के बाद आपको सबसे नीचे देखागा status bar उस पे simply आपको क्लिक करना है क्लिक करने के वाद आपको सबसे नीचे दिख रहा होगा बैटरी इंडक्टर तो simply आपको इस पे क्लिक करना है क्लिक करने के वाद आपको यहां साइड में दिख चाहेगा कि आपके बैटरी में कौन-कौन सा इंडक्टर है कौन-कौन सा आप लगा सकते हो तो जैसे मेरे में अभी यह लगा है, अभी आप यहाँ उपर देख सकते हो, फिलाल मैं इसको चेंज करके आपको दिखाता हूँ, आप उपर में देखते रहेगा चेंज होगा यह, तो simply मैं इस पर क्लिक करता हूँ, अब आप देख सकते हो कि हमारा यह चेंज हो चुका है, अगर दूसरा लगाना चाहे तो आप यहाँ से दूसरा भी लगा सकते हो, जैसे मैं इस पर लगाता हूँ, तो देख सकते हो, आप मेरा वो लग चुका है, इसी तरह आप अगर चाहे कि पीछे वाला ही लगा दूँ, तो simply फिर से यहाँ पर आकर ऐसे ही क्लिक करना है, इस इस तरह आप अपने बैटरी इंडक्टर को सीव कर सकते हो, चैन्ज कर सकते हो, जिस तरह का चाहो उस तरह का लगा सकते हो, आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो चलिए मिलते हैं किसी ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक लिए बाइ, टेक के झाले